Hey guys, welcome to the 18th lecture of the chapter Anatomy of Flowering Plants. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Internal Structure of Dicot Stem के बारे में। तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। चलो तो बात करते हैं internal structure of dicot stem की। यहाँ पे मैंने एक डाइकॉट प्लांट जो कि सनफ्लावर है उसका स्टेम दिखाया है तुम्हें। सनफ्लावर का साइंटिफिक नाम होता है हेलियांथस एनस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा सनफ्लावर है इसके स्टेम पे कट लगाएंगे यहाँ पे और इसका transverse section देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। ये डायग्राम एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी 11 पेज नंबर 92 में आपको दिख जाएगा, ठीक है। अब ये तो ठहरा एनसीईआरटी वाला डायग्राम, तो इससे हमें उतना समझ में नहीं आएगा internal structure of dicot stem. तो चलो मैं तुम्हें एक अपना जो डायग्राम है जो मैंने बनाया है उससे तुम्हें समझाऊँ कि internal structure of dicot stem होता कैसा है। तो उसके लिए नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ते हैं, moving on to the next slide. चलो भैया, तो ये रहा हमारा transverse section of dicot stem. इससे समझेंगे कि dicot stem का जो अंदर का Internal Structure होता है वो कैसा होता है। ध्यान से सुनते रहना। जो सबसे बाहर वाला लेयर है, सिंगल लेयर सबसे ऊपर पे, इसे हम कहते हैं epidermis. देखो transverse section of dicot stem मैं पहले भी एक बार डिस्कस कर चुका हूँ, एक बार नहीं शायद दो तीन बार कर चुका हूँ, लेकिन वापस से डिटेल में कर रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से सुनना। सबसे बाहर वाला लेयर हमने कह दिया epidermis. Epidermis के ऊपर आपको मिल जाएगा शूट हेयर, जिसे trichomes भी कहते हैं, ये मल्टी सेलुलर होते हैं। और इसके सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा, epidermis के ऊपर में बहुत सारे stomata भी होते हैं, ठीक है। तो epidermis के ऊपर शूट हेयर और stomata प्रेजेंट होता है। Epidermis सबसे बाहर वाला लेयर है। उसके बाद epidermis से जस्ट अंदर जाओगे तो आपको मिलेगा हाइपोडर्मिस। ये जो epidermis है ये पैरेन्काइमेटस होता है, यानी कि made up of parenchyma cells, ठीक है। और हाइपोडर्मिस कॉलेनकाइमेटस होता है, बहुत सारे कॉलेनकाइमा सेल या कॉलेनकाइमा टिश्यू का बना होता है, इसलिए कॉलेनकाइमेटस इन नेचर होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, हाइपोडर्मिस के अंदर आपको जनरल cortex मिलेगा। जनरल cortex पैरेन्काइमेटस होता है, पैरेन्काइमा सेल का बना होता है, ठीक है। एंडोडर्मिस जो होता है वो आपको जनरल cortex के अंदर मिल जाएगा। एंडोडर्मिस भी देखो सिंगल लेयर है, एंडोडर्मिस और epidermis दोनों सिंगल लेयर होते हैं। हाइपोडर्मिस जनरल cortex ये मल्टी लेयर होते हैं। यहाँ पी सी पी का मतलब समझ आना, पी का मतलब पैरेन्काइमा का बना है, सी का मतलब कॉलेनकाइमा का, और वापस से जो जनरल cortex है ये पी मतलब पैरेन्काइमा सेल का बना होता है। चलो अब देखो, एंडोडर्मिस को हम स्टार्च शीथ भी कहते हैं, शीट कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टार्च ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं। And this is the reason why endodermis is also known as starch sheath, ठीक है।
ये जो एंडोडर्मिस, जनरल cortex और हाइपोडर्मिस है, इनको एक साथ कलेक्टिवली हम cortex कहते हैं। ये भी मैंने डिस्कस कर लिया, कर चुका है मैंने, मतलब मैंने डिस्कस किया है ऑलरेडी <laughs> कि हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस को हम कलेक्टिवली एक साथ cortex कहते हैं। चलो अब आते हैं इस तरफ। इस तरफ हमें मिल जाएगा <laughs> pericycle. Pericycle आपको एंडोडर्मिस के जस्ट अंदर में मिलेगा, pericycle वाला रीजन। और यहाँ पे सबसे अंदर में आपको यहाँ पे मिल जाएगा वैस्कुलर बंडल्स, ठीक है, वैस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट है। ये देखो अंदर की तरफ जाइलम है, बाहर की तरफ यहाँ फ्लोएम है। चलो वैस्कुलर बंडल्स है, और यहाँ वैस्कुलर बंडल्स, दो वैस्कुलर बंडल्स जो है यहाँ पे, ये पहला वैस्कुलर बंडल, दूसरा वैस्कुलर बंडल्स के बीच में प्रेजेंट होता है मेडुलरी रेज, जिसे पिथ रेज भी कहते हैं, ठीक है। और सबसे सेंटर में प्रेजेंट होता है पिथ। मेडुलरी रेज और पिथ दोनों पैरेन्काइमेटस होते हैं, यानी कि पैरेन्काइमा टिश्यू के बने होते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। Vascular tissue, pericycle, medullary ray और पिथ, इन चारों को हम कलेक्टिवली कहते हैं स्टील। जैसे इन तीनों को हम कलेक्टिवली कहते हैं cortex, वैसे इन चारों को हम स्टील कहते हैं। तो क्या क्या हो गया, epidermis हो गया, cortex हो गया और स्टील हो गया। अब देखो dicot stem का जो स्टील होता है, स्टील का पार्ट क्या है, वैस्कुलर बंडल है, pericycle है, मेडुलरी रे है, पिथ है। तो dicot stem का जो स्टील होता है उसका जो वैस्कुलर बंडल होता है वो रिंग के फॉर्म में अरेंज्ड होता है। ये देखो एक रिंग के फॉर्म में, ऐसे गोल रिंग की फॉर्म में अरेंज्ड होता है। तो ऐसे स्टील को हम कहते हैं you steel. तो dicot stem का स्टील कैसा है, you steel है, क्योंकि dicot stem का जो स्टील है उसका जो वैस्कुलर बंडल है वो रिंग के फॉर्म में अरेंज्ड है, रिंग के फॉर्म में, समझे। अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, वैस्कुलर बंडल के ऊपर मैंने बनाया है ये एक स्ट्रक्चर, ठीक है। ये मैंने एक वैस्कुलर बंडल के ऊपर बनाया, अभी देखो ये सारे वैस्कुलर बंडल के ऊपर मैंने बना दिया। इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है बंडल कैप। कैप की तरह होता है, देखो हमारा जो वैस्कुलर बंडल है इसके ऊपर कैप की तरह होता है। ये स्क्लेरेन्काइमेटस, एससी मतलब स्क्लेरेन्काइमा सेल का बना होता है, स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू का बना होता है, स्क्लेरेन्काइमेटस इन नेचर होता है बंडल कैप। ये रहा देखो, ये हमारा वैस्कुलर बंडल है, मैंने अच्छे से एक बार यहाँ पे तुम्हें दिखाया है वैस्कुलर बंडल, ओके। नीचे जाइलम, बीच में कैम्बियम, ऊपर फ्लोएम, और इसी के ऊपर प्रेजेंट होता है ये रहा हमारा बंडल कैप, इसी को यहाँ पे मैंने दिखाया, ठीक है। अब इतना समझे, चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो दो बंडल कैप के बीच में मैंने बनाया यहाँ पे पैरेन्काइमा, ये पी का मतलब पैरेन्काइमा। दो बंडल कैप के बीच में प्रेजेंट होता है क्या, पैरेन्काइमा टिश्यू, ठीक है। तो देखो ध्यान से देखोगे तो ये क्या है हमारा, ये हमारा क्या है, pericycle है। Dicot stem का क्या है, pericycle, राइट, pericycle है। pericycle में जो बंडल कैप है वो किसका बना है, स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू का। तो मैं यहाँ एस सी लिख रहा हूँ। दो स्क्लेरेन्काइमेटस टिश्यू है, मतलब दो बंडल कैप है, बंडल कैप है, उसके बीच में पैरेन्काइमा प्रेजेंट है। तो ये सब पैरेन्काइमा, फिर स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, फिर sclerenchyma, parenchyma, sclerenchyma, parenchyma, sclerenchyma, parenchyma, sclerenchyma, parenchyma. Let me zoom it for you guys. अब देखो ध्यान से, ये रहा भैया हमारा pericycle. pericycle में ये रहा बंडल कैप, वैस्कुलर बंडल के ऊपर प्रेजेंट होता है बंडल कैप। बंडल कैप बना होता है स्क्लेरेन्काइमा का, ठीक है। दो बंडल कैप के बीच में प्रेजेंट होता है क्या, पैरेन्काइमा टिश्यू। तो देखो हमारा जो pericycle है, मैं कह सकता हूँ pericycle जो है ये पैरेन्काइमा और स्क्लेरेन्काइमा का बना हुआ है। देखो consist of parenchyma and sclerenchyma. Pericycle is composed of parenchyma, sclerenchyma. Sclerenchyma कहाँ, बंडल कैप में होते हैं, और जहां जहां स्क्लेरेन्काइमा नहीं है, जहां जहां बंडल कैप नहीं है, वहां पे पैरेन्काइमा प्रेजेंट है। तो pericycle is made up of both sclerenchyma and parenchyma, जो कि अल्टरनेट मैनर में यहाँ पे देखो अरेंज्ड है, स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा। तो हमारा जो pericycle है it is made up of two type of tissue, इसलिए pericycle को हम कहते हैं ये हेट्रोजेनस होते हैं। Pericycle are heterogeneous, why? क्योंकि दो तरह के टिश्यू के बने हैं, sclerenchyma and parenchyma. I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। चलो तो मैं थोड़ा साफ कर लेता हूँ स्क्रीन को। तो स्क्रीन यहाँ पे हो गया हमारा साफ। चलो अब देखो एक स्ट्रक्चर तुम्हें मैं दिखाऊंगा, ये रहा, ये स्ट्रक्चर को देखो, डक्ट की तरह प्रेजेंट है। कहाँ पे प्रेजेंट है ये? हाइपोडर्मिस में। ये रहे देखो, सॉरी हाइपोडर्मिस नहीं, जनरल cortex. ये जो हमारा जनरल cortex है, जनरल cortex में प्रेजेंट है ये स्ट्रक्चर। इससे हम कहते हैं रेजिन कैनाल या रेजिन डक्ट। इससे क्या होता है, रेजिन जो होता है वो निकलता है म्यूसिलेज के फॉर्म में। रेजिन जो होता है वो रिलीज होता है in the form of mucilage. जो घर में हम लोग की जो मम्मी लोग है वो लोग बिंदी लगाती है, बिंदी मम्मी लोग, मम्मी बहन लोग दीदी लोग बिंदी लगाती है। तो जो बिंदी होता है उसके पीछे जो स्टिकी सब्सटेंस होता है वो गम नहीं होता, वो तो किसी तरह का ग्लू नहीं होता है, वो होता है रेजिन, ठीक है, जो म्यूसिलेज के फॉर्म में होता है रेजिन। ओके, तो यही रेजिन है जो कहाँ से निकलता है, रेजिन कैनाल से, in the form of mucilage. Okay, resin canal या रेजिन डक्ट से हमारा रेजिन निकलता है in the form of mucilage. कहाँ प्रेजेंट होता है, जनरल cortex में। ओके, तो यहाँ पे हमने देखा transverse section of dicot stem मेरे अंदाज में।
ठीक है, एनसीईआरटी के अंदाज में तो बहुत छोटा सा था, इतना छोटा सा एक तो डायग्राम दे दिया, समझ में भी नहीं आता। तो यहाँ पे हमने अच्छे से कंप्लीटली transverse section देखा dicot stem का। अब चलो moving on to the next slide. अब ये वाला स्लाइड देखो, internal structure of dicot stem का। dicot stem का पिक्चर अभी खत्म नहीं हुआ है, पिक्चर अभी बाकी है, थोड़ा बहुत और डिस्कस करेंगे। ये हमारा सनफ्लावर का स्टेम है, बीच से काटा, transverse section लिया, ठीक है, transverse section of dicot stem, ठीक है, ये रहा। अब हम क्या करेंगे, तुम घर पे पिज्ज़ा खाते हो, ठीक है, पिज्ज़ा खाते हो तो पिज्ज़ा का एक स्लाइस लेते हो और बड़े चाव से खाते हो। तो समझ जाओ ये जो हमारा टीएस था dicot stem का, इसी का हमने एक स्लाइस लिया और इस स्लाइस को एनलार्ज करके देख रहे हैं, ठीक है, बड़ा करके देख रहे हैं। ऑलराइट, तो चलो transverse section of dicot stem का एक स्लाइस को एनलार्ज करके पढ़ते हैं। सबसे ऊपर में आपको ऑब्वियसली मिल जाएगा epidermis, सिंगल लेयर होता है, ठीक है, और epidermis है, इसके ऊपर cuticle और स्टेम हेयर यानी कि trichomes प्रेजेंट होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। देखो मल्टी सेलुलर बहुत सारे सेल का बना, मल्टी सेलुलर होते हैं trichomes, ऑलराइट, जिन्हें शूट हेयर भी कहा जाता है। ऑलराइट, अब epidermis है, epidermis के जस्ट नीचे आपको हाइपोडर्मिस मिल जाएगा। ये ये कैसा हाइपोडर्मिस कैसा मल्टी लेयर है, ओके, हाइपोडर्मिस मिल जाएगा। कॉलेनकाइमेटस होते हैं, कॉलेनकाइमा सेल्स के बने होते हैं, कॉलेनकाइमा टिश्यू के, तो हम इन्हें कॉलेनकाइमेटस बोल दिए। हाइपोडर्मिस के नीचे आपको एक और मल्टी लेयर स्ट्रक्चर मिल जाएगा, रीजन मिल जाएगा, जिसे हम कहते हैं जनरल cortex. ये जो ये जनरल cortex कैसे होते हैं, पैरेन्काइमेटस होते हैं, पैरेन्काइमा सेल्स के बने होते हैं, बहुत सारे पैरेन्काइमा सेल है यानी कि पैरेन्काइमा टिश्यू, ठीक है। ये जो जनरल cortex है इसी में आपको मिल जाएगा म्यूसिलेज कनाल, ठीक है, ये म्यूसिलेज कनाल है जिसे रेजिन डक्ट भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो रेजिन होता है वो म्यूसिलेज के फॉर्म में होता है, इसीलिए म्यूसिलेज कनाल बोल दो या रेजिन डक्ट बोल दो, एक ही चीज है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं एंडोडर्मिस की। एंडोडर्मिस अगेन देखो एक सिंगल लेयर्ड स्ट्रक्चर है, single layered, single layered endodermis, okay. इसे स्टार्च शीथ भी कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये जो एंडोडर्मिस है ये स्टार्च ग्रेन से भरा हुआ होता है, इसके अंदर बहुत सारे स्टार्च ग्रेन होते हैं एंडोडर्मिस के अंदर, इसीलिए इसे स्टार्च शीथ भी कहा जाता है। नेक्स्ट अब हम आते हैं, अच्छा हाँ ये चीज याद रखना, हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस को कलेक्टिवली हम एक साथ cortex कहते हैं, ये तो बार बार बोल चुका हूँ। अब हम आते हैं वैस्कुलर बंडल्स पे। ये हमारा पूरा रीजन है वैस्कुलर बंडल का, ये रीजन, ठीक है, ये देखो ये वाला जो रीजन है ना, ये रीजन हमारा, इसका आधा वाला जो हिस्सा यहाँ रहा होगा ये यहाँ दिखाया है, और इसका जो आधा वाला हिस्सा रहा होगा ये हमें यहाँ दिखाया है, ठीक है। तो वैस्कुलर बंडल प्रेजेंट है, ये हमारा वैस्कुलर बंडल है। अब मैं तुम्हारे आराम के लिए यहाँ पे एक वैस्कुलर बंडल बना देता हूँ ताकि तुमको ये अच्छा समझ में आए। ये कैम्बियम, फ्लोएम, जाइलम, ठीक है। अब ये जो पार्ट है ये हमारा फ्लोएम है वैस्कुलर बंडल का, ये रहा हमारा कैम्बियम, ये जो बीच में प्रेजेंट है, ठीक है, कैम्बियम। उसके नीचे आपको मिल जाएगा जाइलम का दो पार्ट, मेटाजाइलम। ये वाला पार्ट जो जाइलम का ऊपर वाला पार्ट, ब्रॉड वाला पार्ट, इसे हम मेटाजाइलम कहते हैं, और नीचे में जो नैरो वाला हिस्सा है इसे हम प्रोटोजाइलम कहते हैं। मैंने आपको बता के रखा है कि जाइलम का दो पार्ट है, ठीक है, क्या, मेटाजाइलम, प्रोटोजाइलम। मेटाजाइलम जो ब्रॉड वाला हिस्सा, प्रोटोजाइलम जो नैरो वाला हिस्सा। तो यहाँ पे हमने एक पूरा का पूरा वैस्कुलर बंडल दिखाया, ऑलराइट। अब वैस्कुलर बंडल के ऊपर आपने पढ़ा है प्रेजेंट होता है क्या, बंडल कैप, जो कि स्क्लेरेन्काइमा का बना होता है और pericycle रीजन में पाया जाता है बंडल कैप। तो ये जो रहा हमारा, जो ये हमारा पूरा वैस्कुलर बंडल के ऊपर है, इसे हम कहते हैं क्या, बंडल कैप। बंडल कैप जो था, याद करो, ये हमारा वैस्कुलर बंडल, ठीक है, बीच में कैम्बियम, फ्लोएम, जाइलम, इसके ऊपर ऐसे बंडल कैप था। ये बंडल कैप बना हुआ था स्क्लेरेन्काइमा का, तो इसीलिए ये यहाँ जो जितने भी सेल्स होंगे ये स्क्लेरेन्काइमा के होंगे, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, ये है बंडल कैप, ऑलराइट। और ये कौन से रीजन में थे बंडल कैप, याद करो, pericycle में थे। तो बंडल कैप वाला रीजन स्क्लेरेन्काइमा था और बीच वाला जो रीजन था वो पैरेन्काइमा था। मैंने बताया था ना, स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, पैरेन्काइमा कर करके, ठीक है। तो यहाँ बीच में पैरेन्काइमा है और यहाँ पे स्क्लेरेन्काइमा है, और ये रीजन कहाँ है, pericycle में, ओके। चलो अब एक चीज देखो, हार्ड बास्ट, बंडल कैप को हम हार्ड बास्ट भी कहते हैं, ऑलराइट। तो ये याद रखना, बंडल कैप का एक और नाम है हार्ड बास्ट। अब नेक्स्ट यहाँ पे मेडुलरी रेज है, ठीक है, मेडुलरी रेज, दो बंडल कैप हमारा याद करो, ये एक बंडल कैप और ये एक बंडल कैप, दो बंडल कैप के बीच वाले रीजन में, बीच में जो रेज प्रेजेंट है उन्हें हम कहेंगे मेडुलरी रेज। और सबसे बीच वाला रीजन, बीच वाला रीजन, मिडिल वाला रीजन, इसे हम कहते हैं पिथ। मेडुलरी रेज और पिथ दोनों जा, सॉरी सॉरी ये कहाँ आ गया, मेडुलरी रेज और पिथ दोनों के दोनों याद करो पैरेन्काइमेटस होते हैं, पैरेन्काइमेटस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक internal structure of dicot stem में dicot stem के एक स्लाइस को एनलार्ज करके अच्छे से समझा, ऑलराइट। चलो अब moving on to the next slide. अब चलो internal structure of dicot stem में कुछ चीज़ों को अच्छे से डिस्कस करते हैं। जैसे कि पहला हो गया epidermis. जो हमारा dicot stem का epidermis है वो कैसा होता है, आउटर मोस्ट लेयर होता है, सिंगल लेयर्ड होता है, लैक ऑफ क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट जो है वो epidermis में एब्सेंट होता है, ठीक है, लैक करता है। फ्यू stomata, कुछ stomata प्रेजेंट होते हैं ऊपर में, फ्यू। मल्टी सेलुलर हेयर प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम trichomes कहते हैं, मल्टी सेलुलर हेयर देखो, ठीक है, इन्हें एपिडर्मल हेयर भी कहा जाता है, और यही शूट हेयर होते हैं, बोला है मैंने बार बार। Cuticle is present, जो epidermis है इसके ऊपर cuticle प्रेजेंट होता है, ऑलराइट। जो स्लाइस वाला डायग्राम था, ऐसे स्लाइस वाला, इसमें मैंने आपको ऊपर में दिखाया था cuticle प्रेजेंट होता है epidermis के ऊपर, याद करो।
ओके, नेक्स्ट याद क्या करोगे, अभी पढ़ा है। नेक्स्ट देखो cortex की बात करें, cortex तीन पार्ट से बना होता है, हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस। हाइपोडर्मिस जो होता है ये लेयर मल्टी लेयर्ड होता है, ठीक है, थिक होता है, कॉलेनकाइमा का बना होता है, कॉलेनकाइमेटस, और इनमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। जनरल cortex की बात करें तो पैरेन्काइमेटस होते हैं, पैरेन्काइमा सेल्स के बने होते हैं। एंडोडर्मिस की बात करें तो it is it is single layered, epidermis की तरह epidermis भी सिंगल लेयर था, एंडोडर्मिस भी सिंगल लेयर्ड। सेल्स जो होते हैं एंडोडर्मिस के ये रिच होते हैं इन स्टार्च ग्रेन्स, इसीलिए एंडोडर्मिस को हम स्टार्च शीथ भी कहते हैं, ठीक है। चलो moving on to the next slide. अब हम बात करते हैं pericycle की। pericycle कैसा होता है, देखो pericycle मल्टी लेयर्ड होता है, made up of alternate bands of parenchymatous and sclerenchymatous cells. याद करो pericycle में जो बंडल कैप वाला रीजन था, बंडल कैप वो जो था वो स्क्लेरेनकाइमेटस था, और दो बंडल कैप के बीच में जो रीजन था उससे हम क्या कर रहे थे, वो पैरेन्काइमेटस था, पैरेन्काइमा सेल का बना था, राइट। लाइट आ गया, <laughs> लाइट चला गया था। देखो तो अब यहाँ देखो pericycle हेट्रोजीनस होते हैं, क्यों? क्योंकि pericycle दो तरह के टिश्यू के बने होते हैं, पैरेन्काइमेटस और स्क्लेरेनकाइमेटस। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखो, part of pericycle which is situated in front of vascular bundle is known as bundle cap. वो वाला पार्ट pericycle का जो कि वैस्कुलर बंडल, यहाँ पे मैं वैस्कुलर बंडल बना दिया, ठीक है, ये कैम्बियम, फ्लोएम, जाइलम, इसके ऊपर में जो पार्ट फ्रंट में वैस्कुलर बंडल के फ्रंट यानी ऊपर में जो पार्ट प्रेजेंट होता था वैस्कुलर बंडल के, उसे हम कहते थे बंडल कैप। किसका बना होता था? स्क्लेरेनकाइमा का, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा का। और यही जो स्क्लेरेनकाइमेटस सेल्स होते हैं ये वाले रीजन को इन्हें हार्ड बास्ट भी कहा जाता है। तो pericycle का वो रीजन जहाँ जो कि स्क्लेरेनकाइमेटस सेल का बना है, यानी कि बंडल कैप, बंडल कैप ही तो स्क्लेरेनकाइमेटस का बना है, इन्हें हम हार्ड बास्ट भी कहते हैं। और दो बंडल कैप के बीच में प्रेजेंट होता था क्या? पैरेन्काइमेटस, पैरेन्काइमा सेल्स। याद करो मैंने तुम्हें स्क्लेरेनकाइमा, पैरेन्काइमा, स्क्लेरेनकाइमा, पैरेन्काइमा ऐसे बोल बोल के समझाया था। चलो अब थोड़ा इसको मिटा ले। हाँ, अब हम बात करते हैं वैस्कुलर बंडल्स की। वैस्कुलर बंडल्स वेज शेपेड होते हैं। वेज शेपेड मतलब जो नाग होता है ना, नागिन वागिन कोई मूवी देखो, नाग का जो ऊपर जो फन होता है उसका जो शेप होता है, ऊपर से ब्रॉड नीचे से नैरो, वैसा उसको कहते हैं वेज शेपेड। इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, याद नहीं करोगे तो चलेगा, लेकिन ये चीज़ याद रखना कि वैस्कुलर बंडल्स कैसे होते हैं dicot stem में, कॉन्जॉइंट कोलैटरल एंड ओपन होते हैं। कॉन्जॉइंट कोलैटरल का मतलब क्या होता है, मैंने आपको वैस्कुलर बंडल में समझाया था, वापस से एक बार बोल देता हूँ। ये हमारा वैस्कुलर बंडल है, ये बीच में कैम्बियम प्रेजेंट है, ये फ्लोएम है, ये जाइलम है। कॉन्जॉइंट कोलैटरल हम तब बोलेंगे वैस्कुलर बंडल को जब जाइलम प्रेजेंट रहता है और उसके एक एंड पे प्रेजेंट होता है फ्लोएम, पेरीफ्री पे, जाइलम के एक एंड पे यानी कि पेरीफ्री पे प्रेजेंट होता है फ्लोएम। ऐसे वैस्कुलर बंडल को कहते हैं कॉन्जॉइंट कोलैटरल। और जब इसी कॉन्जॉइंट कोलैटरल वैस्कुलर बंडल में बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होता है, तो इन्हें हम कह देते हैं ये वैस्कुलर बंडल ओपन है, ठीक है। तो वैस्कुलर बंडल कैसा होगा, conjoint, collateral and open. Xylem कैसा होता है, एंडार्ज होता है इन स्टेम। एंडार्ज का मतलब क्या होता है, देखो ये जो हमारा जाइलम है आपको पता है दो पार्ट में डिवाइडेड है, प्रोटोजाइलम और ऊपर में मेटाजाइलम। ये मेटाजाइलम और ये प्रोटोजाइलम। अब देखो जाइलम का जो नैरो वाला पार्ट है प्रोटोजाइलम, वो सेंटर की तरफ है, सेंटर की तरफ। यहाँ देखो ये जो एंड वाला पार्ट है जाइलम का प्रोटोजाइलम, ये सेंटर की तरफ है। तो जब प्रोटोजाइलम का पोजीशन जाइलम में, इस ये जो हमारा जाइलम है, इस जाइलम में जो प्रोटोजाइलम वाला पार्ट है उसका जो पोजीशन सेंटर की तरफ हो, तो ऐसे जाइलम को हम कहते हैं एंडार्च, ठीक है। तो dicot stem में जाइलम कैसा होता है, xylem is endarch in dicot stem. Why? Why? Because the protoxylem position is central, centre में प्रेजेंट है। तो इतना ही था internal structure of dicot stem. I hope आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नहीं नहीं, नहीं रुको रुको रुको, एक और चीज था, एक और चीज था, पिथ। पिथ जो होता है वो वेल डेवलप्ड होता है, पैरेन्काइमेटस होता है। मैं खुद एडिट किया था, मैं खुद भूल गया पिथ भी है। तो पिथ कैसा होता है, वेल डेवलप्ड, जो सबसे सेंटर वाला रीजन होता है पिथ पैरेन्काइमा का बना होता है, पैरेन्काइमेटस सबसे वेल डेवलप्ड होता है dicot stem में। अब ये लेक्चर खत्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो गाइस यहीं पे लेक्चर खत्म होता है। आई होप तुम्हें लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, Neetology को सोशल मीडिया पे फॉलो करना, INSTAGRAM पे, FACEBOOK PAGE पे, TWITTER पे और TELEGRAM पे जो Neetology का चैनल है इसे ज्वाइन करो। यहाँ पे मैं नोट्स अपलोड करता हूँ तो तुम्हें यहाँ से नोट्स मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो Neetology का चैनल है इसे सब्सक्राइब करो। यहाँ पे तुम्हें चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि फ्यूचर में जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिले। और अगर तुम्हें Neetology का और भी वीडियोस देखने हैं तो यहाँ वॉच मोर के नीचे शो कर रहा होगा, उस पर क्लिक करो, Neetology के और भी वीडियोस देखो और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye, thank you, take care.